हेलो स्टूडेंट तो लास्ट टाइम जो हमने किया था that is potential energy to a system of two charges अब हमने करना है potential energy of a system of three charges ठीक है? तीन चार्जेस के लिए अब करना है थोड़ा सा। ठीक है? अब देखिए, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास तीन चार्जेस हैं, ये इन्फिनाइट दूरी पे है, ये Q1 है, ये इन्फिनाइट दूरी पे है, और ये Q2 है, ये भी इन्फिनाइट दूरी पे है, और ये Q3 है, ये भी इन्फिनाइट दूरी पे है। ठीक है, तीनों के तीनों इन्फिनाइट दूरी पे एक दूसरे से। फॉर एग्जांपल मैंने क्या बोला आपको कि मैंने इस तीनों को एक सिस्टम में लेके आना है, तीनों को कॉन्टेक्ट में लेके आना है। तो अगर इन तीनों को मैं कॉन्टेक्ट में लेके आना चाहता हूँ तो मैंने कहा कि इनिशियल कंडीशन में मैं इस चार्ज को उठा के किसी पर्टिकुलर पॉइंट तक लेके आ रहा हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने इसको उठाया और इस पॉइंट तक लेके आया। तो इस चार्ज को मेरे को यहाँ से लेके यहाँ तक लेके आने के लिए कोई भी वर्क नहीं लगा, क्योंकि इन इसके बीच में इसके इसको कोई इंटरेक्शन फोर्स ही नहीं मिल रही, समझ रहे हो ना? तो इंटरेक्शन फोर्स नहीं मिल रही क्योंकि ये किसी के आ, उसमें नहीं है, फील्ड में नहीं आ रहा। तो क्योंकि ये इन्फिनाइट दूरी पे, तो हमने इसको एक पर्टिकुलर पॉइंट पे ले आए, इस पॉइंट तक ले आए, ए पॉइंट तक। ठीक है, let us assume this point is A, ठीक है, और इसका चार्ज Q1 है। ठीक है, अब हमने क्या किया, इस पॉइंट को उठा के भी किसी पर्टिकुलर डिस्टेंस पे लेके आ रहे हैं, इन्फिनाइट से लेके आ रहे हैं, ये लेके आए यहाँ पे ए के मतलब कॉन्टेक्ट में लेके आ रहे हैं अब कि ये इसकी फील्ड को एक्सपीरियंस करवा सकें। तो हम इसको लेके आए यहाँ पे बी पॉइंट पे। ठीक है स्टूडेंट, अब यहाँ पे लॉजिकली देखिए, जब ये मैं इसको यहाँ से लेके यहाँ तक लेके आया तो इसका वर्क तो जीरो था, तो मैंने कहा डब्ल्यू वन जीरो है। पर जब मैं इसको इसके कॉन्टेक्ट में लेके आया तो यहाँ पे इस इन दोनों के बीच में आपस में इंटरेक्शन होगी, इन दोनों के बीच में आपस में इंटरेक्शन हुई। इन दोनों की जो इंटरेक्शन हुई, जैसे हमने किया है पीछे किया था कि दो चार्जेस हैं, ठीक है, इन्फिनाइट से चार्ज लेके आ रहे थे जैसे, तो दो चार्जेस के बीच में जो एनर्जी या वर्क हो रहा था वो कितना हो रहा था, K Q one Q two upon R. तो लॉजिकली देखिए अब आपको समझ भी आ रहा होगा K Q one Q two upon R और इसका वर्क जीरो, तो टोटल वर्क तो यही रहेगा K Q one Q two upon R. तो हम ये मान लेते हैं कि जब ये डब्ल्यू टू मान लेते हैं इसको डब्ल्यू टू, और इनके बीच की सेपरेशन को मान लेते हैं आर ए बी। ठीक है, समझ रहे हो स्टूडेंट, आर ए बी। तो यहाँ पे देखिए आर ए बी या आर वन टू। सिमिलरली अब देखिए मैं इस चार्ज को उठा के इन दोनों के चार्जेस के इंटरेक्शन के बीच में लेके आ रहा हूँ। अब फॉर एग्जांपल मैं इसको उठा के यहाँ पे ले आया सी पॉइंट पे, ठीक है। अब स्टूडेंट यहाँ पे देखिए, ये ए के कांटेक्ट में भी आ रहा है, रिपल्सिव फोर्स भी मिल रही है और इसको सी की भी रिपल्सिव फोर्स मिल रही है। फॉर एग्जांपल ये तीनों के तीनों पॉजिटिव चार्ज हैं, तो इसका मतलब ये इसको रिपेल करेगा और ये इसको रिपेल करेगा स्टूडेंट। तो इसका मतलब यहाँ पे दो वर्क हो रहे हैं, समझ रहे हैं, डब्ल्यू थ्री और डब्ल्यू फोर, समझ रहे हो। अब लॉजिकली देखो तो टोटल अगर हमने करना हो तो W three plus W four, W three का वर्क किसके, किसका, किसके करके हो रहा है, मतलब डब्ल्यू थ्री मतलब डब्ल्यू बी सी भी कह सकते हैं इन दोनों के करके, इसके बीच की इंटरेक्शन आर बी सी। तो इसको लिख देंगे के, ये भी सिंगल चार्ज की तरह अगर सोचना हो के क्यू वन या Q B Q C divide by R B C, ये Q A Q B upon R A B ऐसे। सिमिलरली इसको कैसे लिख सकते हो, K Q A Q C upon R A C, समझ रहे स्टूडेंट। अब टोटल वर्क कितना हुआ, total work, total work, total work, तो जो टोटल वर्क हुआ that is equal to K Q one Q two या Q A Q B upon R A B plus K Q B Q C upon R B C plus K Q A Q C upon R A C और प्लस जीरो, ये आ गया टोटल वर्क डन हमारा। तो स्टूडेंट यहाँ पे एक समझने वाली चीज़ है, अब जो मैं आपको कंसेप्ट दे रहा हूँ उसको समझना बड़ा ज़रूरी है। फिर से देखिए हमने क्या किया, सबसे पहले फॉर एग्जांपल मैं एक और एग्जांपल लेता हूँ, for example four particle system की एग्जांपल लेता हूँ। अब जैसे ये चार पार्टिकल सिस्टम लिए हमने, ए बी सी और डी, समझ रहे स्टूडेंट। तो स्टूडेंट ये चारों के चारों इन्फिनाइट दूरी पे है, इन्फिनाइट दूरी पे है, इन्फिनाइट। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले इसको या वन मान लेते हैं, इसको उठा के मैं एक पर्टिकुलर रीजन पे लेके आया, इस पॉइंट पे ले आया, ठीक है स्टूडेंट। तो जब मैं इसको इस पॉइंट पे लेके आया तो इसका मतलब ये हुआ कि इस पे जो वर्क हुआ, वर्क हुआ वो तो जीरो हुआ, क्योंकि इसके बीच में कोई इंटरेक्शन फोर्स नहीं थी इन तीनों के करके। तो मैं एक पर्टिकुलर पॉइंट पे लेके आया जिसको मैंने ए पॉइंट मान लिया, ठीक है, इस चार्ज को, ए चार्ज को एक पर्टिकुलर पॉइंट पे ले आया, ठीक है। अब यहाँ पे वर्क जीरो है इसके करके, समझ रहे हो, इंटरेक्शन फोर्स इसकी जीरो थी क्योंकि। अब मैंने क्या किया, बी को उठाया और मैं एक्स को लेके आया ए के रीजन में, समझ रहे स्टूडेंट। तो ये आ गया डब्ल्यू टू बी पॉइंट का। तो इन दोनों के बीच में आपस में इंटरेक्शन फोर्स आनी होगी, तो वो इंटरेक्शन फोर्स हमें पता है के, फॉर एग्जांपल इसको आर वन टू मान लेते हैं, ठीक है, K Q one Q two, for example इसके चार्ज की वैल्यू क्यू वन है और इसके चार्ज की वैल्यू क्यू टू है, और इसके चार्ज की वैल्यू क्यू फोर है और इसके चार्ज की वैल्यू क्यू थ्री है, अपॉन आर one two, समझ रहे स्टूडेंट? अब सिमिलरली देखिए मैंने क्या किया, इस सी को उठाया और इसके रीजन में लेके आया। जब मैं इसके रीजन में लेके आया तो यहाँ पे देखियो अब इसको जो फोर्सेस मिल रही होंगी वो किस किस के करके मिल रही होंगी, एक तो इसके करके मिल रही होगी और इस इसके करके मिल रही होगी, समझ रहे स्टूडेंट? अब इन दोनों के करके, तो इसका वर्क फॉर एग्जांपल ये आ गया डब्ल्यू थ्री, इसको मान लिया डब्ल्यू फोर, डब्ल्यू थ्री की वैल्यू क्या आएगी, डब्ल्यू थ्री की वैल्यू फॉर एग्जांपल इन दोनों के करके जो आ रही है, तो ये क्या बन जाएगी, K Q one Q three upon R one three. For example इसके बीच की सेपरेशन को आर वन थ्री मान लिया। सिमिलरली इन दोनों के बीच में जो वर्क हो रहा होगा उसको क्या मान लोगे आप, K Q two Q three upon R two three, समझ student, R two three. Similarly अब मैंने कहा, कहा कि चौथे वाले पॉइंट को मैं यहाँ पे लेके आया स्टूडेंट, अब मैं यहाँ पे लेके आया। अब इसको जो इंटरेक्शन फोर्स मिल रही है वो किस किस के करके मिल रही है, एक तो इस वाले के करके मिल रही है, दूसरी इस वाले के करके मिल रही है और तीसरी इस वाले के करके मिल रही है, समझ रहे स्टूडेंट? अभी मैं सारे के सारे पॉजिटिव चार्ज की बात कर रहा हूँ स्टूडेंट। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इन दोनों के बीच में जो इंटरेक्शन होगी क्यू फोर के करके, ठीक है, क्यू फोर चार्ज की, तो इसकी जो इंटरेक्शन होगी ये क्या होगी, K Q Q one Q four upon, इसको मान लेते हैं R one four, R one four, ठीक है। और इन दोनों के बीच में जो इंटरेक्शन हो रही होगी K Q four Q three upon R four three. Similarly इन दोनों के बीच में K Q four Q three upon R four three, Q four sorry two है ये, Q four Q two upon R four two. तो स्टूडेंट इन सबको ऐड करोगे तो टोटल वर्क कितना आएगा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो टोटल वर्क आएगा वो आएगा, तो यहाँ पे देखिए इसका जो वर्क आया वो क्या आया, तो इसका जो वर्क आ रहा है स्टूडेंट यहाँ पे देखिए इस वाले के करके तो जीरो बन गया स्टूडेंट, ठीक है स्टूडेंट। तो इस वाले के करके हमारे पास आ गया K K one Q two upon R one two, समझ स्टूडेंट। और इस दोनों, इस वाले के करके ये दोनों की इंटरेक्शन हो रही थी स्टूडेंट, तो यहाँ पे दो लिख दिए, और लास्ट वाले के करके ये तीन है जिसको मैंने बॉक्स में बनाया। तो इसका मतलब जो टोटल इंटरेक्शन हो रही है स्टूडेंट वो कितनी हो रही है स्टूडेंट, तो वो छह हो रही है student, one two three four five six, मतलब तीन पार्टिकल के लिए हमारे पास छह बार हमें ये लिखनी पड़ रही है। जब तीन थे तो हमें तीन बार लिखनी पड़ी, जब एक था मतलब कि ऐसे मान सकते हैं जब दो पार्टिकल सिस्टम है तो एक बार लिखा, तीन पार्टिकल सिस्टम है तो ये हम तीन बार लिख रहे हैं, और जब चार पार्टिकल सिस्टम है तो हम वर्क की वैल्यू को छह बार लिखना पड़ रहा है। तो स्टूडेंट ये मैथ्स वाले स्टूडेंट को थोड़ा थोड़ा समझ पाएँगे कि ये एक सीक्वेंस बन रहा है, सीक्वेंस बन रहा है। अगर हम पांच के लिए लें तो कितनी आएंगी, छह के लिए लें तो कितनी आएंगी, और एन के लिए लें तो कितनी आएंगी स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट इसको करने के लिए मैं आपको एक फॉर्मूला बता रहा हूं जो बायो वाले स्टूडेंट को शायद ना पता हो, एन सी टू, ये स्टूडेंट आपने लर्न करना है, एन सी टू बस।
इसका मतलब ये है कि n n minus one divide by two. यहाँ पे जो n है ना, n, n कुछ भी हो सकता है स्टूडेंट, n कुछ भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल मैंने कहा n जो है वो वन है, n क्या है वन, वन तो लेंगे नहीं टू पार्टिकल सिस्टम के लिए। अगर n to है तो यहाँ पे two into two minus one divide by two, तो क्या आएगा two divide by two one, मतलब u की वैल्यू सिर्फ एक बार आएगी। अगर दूसरे वाले के अगर दूसरे वाले के लिए करनी है, जैसे कि देखिए फॉर एग्जांपल हमारे पास थ्री पार्टिकल सिस्टम है, थ्री पार्टिकल सिस्टम है, थ्री पार्टिकल सिस्टम, तो तीन पार्टिकल सिस्टम के लिए n, n minus one divide by two, तो मैंने कहा यहाँ पे n की वैल्यू पुट की three into two divide by two, तो टू के साथ टू कट गया तो हमारे पास आ गया थ्री, तो हमारा जो आंसर था वो भी थ्री आ रहे थे, थ्री पार्टिकल सिस्टम आ रहे थे। तो इसका मतलब अगर यहाँ पे देखिए, और इसको बनाना भी कैसे होता है, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है वन टू थ्री, तो इसका कॉम्बिनेशन कैसे बनाना होता है ये देखिए। अब U is equal to K Q one Q two Q one Q two upon R one two, पहले इन दोनों की इंटरेक्शन आ गई, फिर two three K Q two Q three by R two three, फिर इन दोनों की interaction plus K Q three Q one by R one three. समझ रहे स्टूडेंट? तो ये इंटरेक्शन बन गई इनकी। सिमिलरली अगर फोर पार्टिकल सिस्टम की बात करते हैं, फोर पार्टिकल सिस्टम की, तो हमारे पास फॉर्मूला आ गया फिर से n, n minus one divide by two, तो एन यहाँ पे फोर आएगा, तो four, four minus one divide by two, तो ये बन गया सिक्स, मतलब इसकी वैल्यूज कितनी आनी थी छः, तो जो कि हमारी छः आई भी हैं। तो वो आनी भी कैसे होती है, यहाँ पे लिख दिया मैंने वन टू थ्री फोर, समझ रहे हैं, ऐसे बना देते हैं। अब देखिए सबसे पहले फर्स्ट इन दोनों के बीच की interaction K Q one Q two upon R one two, इन दोनों की खत्म, फिर इन दोनों की आ गई, ये खत्म, इन दोनों की आ गई, क्या आएगी K Q two Q four upon R two four, पहले हम साइड वाले खत्म कर देते हैं, ये भी खत्म, ये वाले की कर, कर देते हैं अब K Q three Q four upon R three four, अब इन दोनों की खत्म कर देते हैं, plus K Q three Q one upon R one three. अब देखिए स्टूडेंट सारी तो खत्म होगी, अब डायगोनल्स बची हैं। अब एक ये वाला डायगोनल उठाना है K Q one Q four upon R one four, और एक ये वाला diagonal K Q two Q three upon R two three. तो समझ स्टूडेंट ऐसे ही आप एन पार्टिकल सिस्टम के लिए भी कर सकते हैं, एन पार्टिकल सिस्टम के लिए। तो अब आपके लिए ये कितना ईजी हो गया आप समझ ही रहे होंगे, ये बहुत ही ज़्यादा ईजी हो गया अब। And this is the generalised form of N particle system, तो इसको भी आप लर्न कर सकते हैं स्टूडेंट, ठीक है। Summation I equal to one to N, J is equal to two to N, तो आई की वैल्यू, जे की वैल्यू जो है it is always greater than I. और हमने ये अज्यूम करना है कि कोई भी पेयर जो है वो रिपीट ना हो। और स्टूडेंट कुछ छोटी बातें और भी याद रखनी है आपने, अगर चार्ज पार्टिकल्स ऑपोजिट नेचर के हों तो आपका जो फॉर्मूला आएगा ना यू का, that should be equal to minus Q one Q two upon R one two मतलब K minus K Q one Q two upon R one two मतलब कि वन टू सिस्टम के लिए। समझ रहे हैं? अगर लाइक होंगे तो वो ऑटोमेटिकली आपको समझ आ जाएगा। चलो न्यूमेरिकल के साथ आप कर आ, समझते हैं कि कैसे इन क्वेश्चंस को करना है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए ये डायग्राम में ये इन्फानाइट से आ रहा है चार्ज यहाँ पे रख दिया हमने। इस चार्ज की value Q one is equal to Q है और ये क्यू की वैल्यू मान लेते हैं कि हमारे पास है one point six into ten raised power minus nine coulomb और ये सीबीएसई में दो हज़ार शायद आठ में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। और ये Q2 की वैल्यू माइनस फोर कूलम है और ये Q3 की वैल्यू माइनस चलो प्लस टू कूलम है सॉरी और ये टेन और इसकी सेपरेशन तीनों की टेन टेन है मतलब इक्विलेटरल ट्राइंगल है। तो स्टूडेंट यहाँ पे देखिए टेन सेंटीमीटर है तो इसको मान सकते हैं ten raised to power minus one metre है, ऐसे भी मान सकते हैं। तो you initial की वैल्यू देखिए, सबसे पहले initial potential energy let us assume initial potential energy जो आएगी that is equal to K E ठीक है। तो K Q one Q two upon R one two वही सेम डायरेक्टली करते हैं K Q one Q two upon R one two तो के कांस्टेंट पहली बार मान लेते हैं। क्यू वन पहले इन दोनों की इंटरेक्शन की Q one Q two upon zero point one समझ रहे हैं? प्लस क्यू वन का पहले इसको खत्म कर दिया, फिर हमने इनको आपस में खत्म करना है। Q one Q three upon R मतलब कि फिर से ये point one plus Q two Q three Q two Q three upon zero point one. तो ये तो आ गई हमारे पास स्टूडेंट्स इनिशियल इनिशियल वैल्यू और यहाँ पे Q1 की वैल्यू दी हुई है one point six into ten raised minus nine और Q2 की वैल्यू जो दी हुई है that is equal to minus four Q. तो यहाँ पे इनको मल्टीपल करोगे तो ये बन जाएगा आपके पास माइनस फोर क्यू स्क्वेयर। समझ रहे हो ना नेगेटिव क्यों आया है? नेगेटिव साइन का मतलब समझ रहे हो? और यहाँ पे क्या आएगा Q one Q three Q into two Q मतलब कि टू क्यू द स्क्वेयर और इन दोनों को करोगे तो ये बन जाएगा आपका क्यू टू क्यू थ्री इन दोनों को माइनस फोर इंटू टू मतलब minus eight Q the square. तो माइनस और minus eight minus four minus twelve minus twelve plus two तो ये आ गया माइनस टेन। तो ये बन जाएगा K minus ten Q square divide by zero point one. तो समझ स्टूडेंट ये आप बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन बन गया। इसको लिखोगे आप तो ऐसे लिख सकते हो nine into ten raise to power nine into minus ten into Q square. Q square की वैल्यू कितनी है? One point six into ten raise to power minus nine the whole square divide by zero point one. तो इसको सॉल्व करोगे तो आपको आता हुआ लगेगा थोड़ा सा, मैं कर देता हूँ two point three into ten raise to power minus six joule. ये आपकी इनिशियल POTENTIAL ENRGY है ये, ठीक है स्टूडेंट। और इसकी फाइनल जो POTENTIAL ENRGY की वैल्यू है वो जीरो होगी, समझ रहे हो? तो क्योंकि <clears throat> फाइनल पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो हो जाएगी। तो टोटल वर्क डन क्या होता है? Work done that is equal to change in potential energy तो U final minus U initial समझ student and it is equal to minus U initial तो ये बन जाएगा आपके पास 2.3 point three into ten raise to power minus six joule और ये नेगेटिव में आएगा आपका आंसर ठीक है? तभी ये माइनस यू इनिशियल मतलब two point three into ten raise to six joule आएगा। तो this is your final result student ये ऐसे टाइप के क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हो, कोई टफ नहीं है इसमें, ठीक है?